हेलो एवरीवन, आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं Windows Fundamentals के ऊपर। Windows Fundamentals total three parts में डिवाइडेड है। आज हम जो रूम अटेम्प्ट करने वाले हैं वो है Windows Fundamentals Part 1। तो डायरेक्टली हम टास्क वन पर चलते हैं एंड हम रीड करते हैं कि क्या कहता है। मशीन को मैं यहाँ पर स्टार्ट कर दूँगा। तो आपको ऑलरेडी पता होगा कि Windows एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसको माइक्रोसॉफ्ट नाम की कंपनी ने बनाया है। एंड Windows बेसिकली एक ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है जहाँ पर हमें system files, utilities, settings, features इस टाइप की चीज़ें मिलती हैं। एक्चुअली Windows जो है वो एक कॉम्प्लेक्स प्रोडक्ट है। कॉम्प्लेक्स प्रोडक्ट इसलिए because वो सिर्फ एक चीज़ नहीं है, वो सारी चीज़ों का मिश्रण है। तो इस मॉड्यूल में हम एक जनरल ओवरव्यू लेंगे Windows ऑपरेटिंग सिस्टम का, हम उसके यूज़र इंटरफेस के अंदर मूव करेंगे, हम उसके सिस्टम में चेंजेस करेंगे एंड जो हमारा कंटेंट है वो एम करता है कि हम Windows ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ कंफर्टेबल हो जाएं। Windows आपने बचपन से ही चलाया होगा, बट आज हम इसको tryhackme के रूम के तरीके से देखेंगे because यहाँ पर कुछ Fundamentals हमें कवर अप करने हैं। तो नेक्स्ट हमें यहाँ पर क्या कहता है कि हमें वर्चुअल मशीन को लॉन्च करना है। तो यहाँ पर अभी लॉन्च हो ही रही है machine. And if you want to access the virtual machine via remote desktop, use the credentials below. आपको ये पता है आरडीपी क्या होता है? येस या नो करके आप बताना मुझे, मैं दूसरी स्क्रीन से यहाँ पर देख सकता हूँ। ओके, जुबैन को पता है, सौरभ को नहीं पता, मुस्कान को भी नहीं पता। ऑल राइट, एंड राजलक्ष्मी आपको? देखो, अगर मैं सिंपल वर्ड्स में बात करूँ तो आरडीपी की मदद से आप कनेक्ट कर सकते हो एक कंप्यूटर को दूसरे कंप्यूटर के साथ। ठीक है, मान के चलो कि मुझे यहाँ पर बैठकर जुबैन का सिस्टम कंट्रोल करना है, तो मैं अपने सिस्टम और जुबैन के सिस्टम के बीच में एक आरडीपी सेटअप क्रिएट कर लूँगा जिसमें कुछ बेसिक कीज़ एक्सचेंज होंगी, उसमें user ID and password exchange होगा एंड एक आईपी एड्रेस दिया जाएगा, जिसकी मदद से मैं ज़ुबैन के कंप्यूटर को अपने ही कंप्यूटर से कंट्रोल कर सकता हूँ। तो यहाँ पर भी वो सिमिलर चीज़ कह रही है कि अगर मुझे एक रिमोट desktop कनेक्शन बनाना है तो मैं वर्चुअल मशीन की मदद से यहाँ पर ये चीज़ें यूज़ कर सकता हूँ। मशीन आईपी हमें दे रखा है, यूज़र दे रखा है एंड हमें पासवर्ड गिवन है। तो यहाँ पर ये चीज़ है, एक्सेप्ट द सर्टिफिकेट, ओके, तो ओके, तो इसको हम एक बार try आउट करेंगे। अभी हम अटैक बॉक्स को भी स्टार्ट कर लेते हैं।
Sir, sorry to disturb you.
हाँ जी,
Um, so like, is it like AnyDesk, AnyDesk app?
हाँ जी, बिल्कुल सेम। एनीडेस्क जो है वो एक अलग से आप थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर डालते हो ना, बट आपको एनीडेस्क जैसा डालने की कुछ ज़रूरत नहीं होती, आप डायरेक्टली ही कर सकते हो ये काम अपने सिस्टम से।
No. अच्छा।
मैं एक बार देख लेता हूँ कि मेरे उसमें रिमोट desktop का ऑप्शन आता है या नहीं आता।
नहीं, ये तो हमें पता है कि रिमोट desktop क्या होता है। Let me check it, नहीं तो हमें मशीन उस पर मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। Read above and start the virtual machine. Virtual machine start हो चुकी है, आईपी आ चुका है हमारे पास। Then next क्या बात करता है Windows एडिशंस के बारे में। देखो Windows स्टार्ट हुआ था अराउंड द ईयर 1985 में एंड आज के टाइम में लेटेस्ट वर्जन आपको पता ही है कि Windows 11 एग्जिस्ट करता है। अब यहाँ पर क्या कहता है कि जो Windows ऑपरेटिंग सिस्टम है वो डोमिनेंट है। डोमिनेंट यहाँ पर क्यों है? Because घर में भी Windows यूज़ होता है एंड कॉरपोरेट ऑफिसेस में भी Windows यूज़ होता है। ठीक है, Windows एक्चुअली आपको हर जगह मिल जाएगा, बट अगर इसके कॉम्पिटिटर्स की हम बात करते हैं, आपका हो गया मैक ओ एस हो गया, या फिर अगर आपके पास linux हो गया, तो वो आपको कम देखने को मिलते हैं एज़ कंपेयर टू Windows. जो मार्केट ज़्यादा कैप्चर कर रखी है वो Windows ने कर रखी है। ज़्यादा लोग Windows का इस्तेमाल करते हैं, इसी वजह से ही हैकर्स और मैलवेयर राइटर्स Windows के लिए वायरसेस ज़्यादा बनाते हैं। अब जो Windows का सबसे पॉपुलर वर्जन था शुरुआत में वो था Windows XP। उसके बाद Windows Vista अनाउंस हुआ था एंड Windows Vista जब अनाउंस हुआ था उस वक्त जो Windows का मार्केट शेयर था वो पूरा पलट ही गया था। Windows Vista में इश्यूज थे, बहुत सारे थे एंड अगर हम बात करते हैं पुराने टाइम में जितने भी इश्यूज आते गए थे Windows उसको फिक्स भी करता गया था। म- अब आपको एक चीज़ और पता होना चाहिए, एक और टर्म होती है ई ओ एल, जिसको हम बोलते हैं एंड ऑफ लाइफ। ठीक है, अब एंड ऑफ लाइफ में क्या होता है कि अगर कोई कंपनी अनाउंस कर देती है कि इस प्रोडक्ट का ई ओ एल है तो उस प्रोडक्ट का सपोर्ट ख़त्म हो जाता है। Windows XP का ई ओ एल मतलब Windows XP का एंड ऑफ लाइफ माइक्रोसॉफ्ट ने बहुत पहले ही अनाउंस कर दिया था एंड जितने भी कस्टमर्स थे वो पैनिक कर रहे थे कि क्या Windows नहीं चलेगा, क्या ये सब ही बंद हो जाएगा, बिकॉज Windows एक्चुअली हर जगह इस्तेमाल होता था। ठीक है, आपका कॉरपोरेट्स हो गए, हॉस्पिटल्स हो गए, या कोई भी छोटी से छोटी ऑर्गेनाइजेशन, बड़ी से बड़ी ऑर्गेनाइजेशन, वहाँ पर Windows का इस्तेमाल होता था। अब इसके बाद जो हमारे पास मेजर वर्जन आया था वो आया था Windows 7 का। मुझे आज भी याद है कि Windows 7 का क्रेज़ बहुत ज़्यादा रहा था अपने टाइम में। वैसे आप लोगों ने कभी Windows 7 यूज़ करी है? Muskan, Zubain, okay, all right. तो Windows 7 के बाद Windows के कई वर्जन्स आए, Windows 8.1, Windows 8, 8.1, then 9 आया ही नहीं था, 9 के बाद 10 आया था, 10 बहुत ज़्यादा साल कंटिन्यू हुआ, 10 के बाद 11 आया एंड 11 भी बहुत जल्दी ओवर हो जाएगा बिकॉज इलेवेंथ के 11 के बाद 12 वर्जन ज़रूर आएगा Windows का एंड उसके ऊपर ऑलरेडी काम चल रहा है।
तो यहाँ पे क्या कहता है कि Windows had to work against the clock to ensure their products work with Windows 7 for the customers. If they couldn't, the customers had to break their agreement and find another vendor that upgraded their products to work with the Windows 7. देखो, अगर मैं मेन चीज़ बताऊँ ना, तो Windows जब भी रिलीज़ होती है उसके साथ बहुत बार ड्राइवर इश्यूज आते हैं, कुछ केसेस में हार्डवेयर इश्यूज आते हैं, कुछ केसेस में अलग-अलग इश्यूज आते हैं। पर जितने भी ये इश्यूज होते हैं ना, उसको कभी-कभार वेंडर की साइड से सॉल्व करना पड़ता है, कभी-कभार Windows ऑपरेटिंग सिस्टम मतलब माइक्रोसॉफ्ट की साइड से सॉल्व करना पड़ता है। तो Windows 7 जब आया था, इश्यूज़ पर ज़्यादा से ज़्यादा काम किया गया था एंड इंश्योर किया गया था कि इश्यूज़ कम से कम आए। Because अगर इश्यूज़ आएँगे तब होगा क्या कि ना जो कंपनीज़ है या फिर वेंडर्स हैं उनको अपना एग्रीमेंट तोड़ना पड़ेगा एंड उनको दूसरे अल्टरनेटिव्स की तरफ स्विच करना पड़ेगा। ठीक है, मान के चलो कि जैसे मैं इस वक्त, अ, माइक्रोफोन यूज़ कर रहा हूँ ब्लू, अ, ब्लू कंपनी का, एंड ये मैं माइक्रोफोन यूज़ कर रहा हूँ 10 साल पहले या 12 साल पहले जब Windows 7 चलता होगा। अगर तब मेरा माइक्रोफोन Windows 7 के साथ काम नहीं करता तो जो यूज़र है वो try आउट करेगा कि वो ये स्पेसिफिक प्रोडक्ट छोड़ के वो किसी और प्रोडक्ट पे शिफ्ट करेगा। ठीक है, एंड सिमिलरली अगर Windows 7 ढंग से नहीं चलेगा तब कंपनीज क्या try आउट करेंगी कि हम या तो linux पे शिफ्ट हो जाए या मैक पे शिफ्ट हो जाए या किसी और ऑपरेटिंग सिस्टम पर शिफ्ट हो जाए। तो ये जो सारी की सारी दिक्कतें हैं ये माइक्रोसॉफ्ट ने सॉल्व करी ओवर द टाइम. ठीक है, Windows 7 भी रिलीज़ हुआ, बहुत टाइम तक चला, देन Windows 7 को भी ई ओ एल मिला। ठीक है, Windows 7 का भी एंड ऑफ लाइफ आया, देन Windows 8 आया, 8.1 आया, ओवर द टाइम ये भी हुआ, देन Windows 8 भी चला गया। उसके बाद आया Windows 10। आज के टाइम में Windows 10 भी जा चुका है, 2025 में Windows 10 का भी ई ओ एल आ जाएगा एंड फिर Windows 10 पूरा ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद आएगा Windows 11। एंड ओवर द टाइम क्या है माइक्रोसॉफ्ट के साथ कि ये Windows के अलग-अलग वर्जन्स निकालते हैं ताकि वो, अ, रियल लाइफ जितनी भी चीज़ें अपडेट हो रही हैं वो उनके साथ बिल्कुल सिंक्रोनाइज करके रख सके, बिकॉज कॉम्पिटिटर्स हमेशा try आउट करते हैं कि वो दूसरे कॉम्पिटिटर्स को ख़त्म कर सके। Is it clear? क्या इतने पोर्शन क्लियर है आपको, मुस्कान, राजलक्ष्मी या जितने भी लोग हैं यहाँ पर? ऑल राइट, तो इसके बाद क्या कहता है कि जो Windows है वो ज़्यादातर दो फ्लेवर्स में आते हैं, एक होता है होम और दूसरा होता है प्रो। ठीक है, होम जनरली आपके घर के यूज़ के लिए, प्रो में क्या होता है कुछ फीचर्स ऐड होते हैं। देन Windows के सर्वर्स, अ, ऑपरेटिंग सिस्टम भी आते हैं। बेसिकली हम सर्वर्स के ऊपर भी Windows इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पर इन्होंने एक वर्जन नंबर दे रखा है Windows Server 2019।
ठीक है, अब यहाँ पर जो भी क्रिटिक्स है माइक्रोसॉफ्ट के, वो बैश करते हैं बहुत बार, वो बेसिकली यही बेइज्जती करते हैं कि विंडोज़ क्या है, ये तो इजीली hack हो सकती है एंड एक्स वाई जी चीज़ें। ठीक है, तो विंडोज़ के साथ ये क्रिटिसिज्म भी बहुत बार रहा है एंड ये सच्चाई भी है। देखो, जिस प्रोडक्ट के ज़्यादा यूजर्स होंगे ना, हैकर्स उसके ऊपर अटैक ज़्यादा से ज़्यादा करने का try आउट करेंगे। आपको ये बात पता है या क्लियर है ये चीज़ आपको? राजलक्ष्मी, मुस्कान, सौरभ या जितने भी लोग हैं यहाँ पर, सुबैन। ओके, तो उसके बाद यहाँ पर इन्होंने लास्ट अपडेट किया था यहाँ पे जून 2021 में। देन विंडोज़ 10 की भी रिटायरमेंट डेट अनाउंस हो गई। वही मैंने कहा था कि 2025 तक ही विंडोज़ 10 चलेगा, उसके बाद वो भी बंद हो जाएगा। तो विंडोज़ 11 आ चुका है। अब यहाँ पर इन्होंने एक चीज़ पूछ रखी है, what encryption can you enable on pro that you can't enable in home. तो मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, पहले आप मुझे ये बताओ इनक्रिप्शन आपको पता है क्या होता है, येस और नो करके? सौरभ को पता है, बाकी लोगों को, जुबैन को पता है, मुस्कान को भी पता है।
Yes.
Okay, तो देखो इनक्रिप्शन, हाँ ओके राजलक्ष्मी, बेसिकली आपके ना हर ऑपरेटिंग सिस्टम पर इनक्रिप्शन का ऑप्शन ज़रूर होना चाहिए, बिकॉज कल को अगर कोई hacker आपके सिस्टम को hack करने का try आउट करता है या फिर कोई third party software directly access लेने का try करता है डिस्क का, तो वो नहीं ले पाएगा, बिकॉज आपके सिस्टम पर इनक्रिप्शन होगा।
Yes.
चीज़ें क्या हैं, चीज़ें ऑलरेडी क्या है वो लॉक्ड होंगी, मतलब अगर आपको उसको अनलॉक करना है तो उसको स्पेसिफिक पासवर्ड या फिंगरप्रिंट की ज़रूरत होगी। विंडोज़ पर कौन सा इनक्रिप्शन अवेलेबल है, वो है बिटलॉकर। ठीक है, उसके बाद टास्क थ्री है हमारे पास, विंडोज़ का जी यू आई समझा रखा है। ठीक है, मुझे नहीं लगता कि मुझे इसको जी यू आई को बहुत ज़्यादा बताने की ज़रूरत है, बिकॉज आप लोगों ने बचपन से विंडोज़ के ऊपर काम कर ही रखा है। होम स्क्रीन क्या होती है, जनरली रिसाइकल बिन हमें मिलता है, देन टास्क बार क्या होती है, स्टार्ट बटन क्या होता है, सर्च बॉक्स क्या होता है, डेट टाइम क्या होता है, टूल बार क्या चीज़ होती है, देन स्टार्ट मेन्यू वाली चीज़ हो गई, नोटिफिकेशन एरिया क्या होता है, ये चीज़ें आपको ऑलरेडी पता है। ठीक है, तो इसको मुझे डीप में समझाने की ज़रूरत नहीं है। राइट क्लिक अगर आप करोगे तो आपको रिफ्रेश, व्यू, सोर्ट बाय कुछ इस टाइप की चीज़ें मिल जाएंगी, आपको कॉपी पेस्ट करने के ऑप्शन मिल जाएंगे। देन आप डिस्प्ले की भी सेटिंग्स चेंज कर सकते हो, आप स्क्रीन का रेजोल्यूशन चेंज कर सकते हो। रेजोल्यूशन का मीनिंग अगर आपको नहीं पता तो लाइफ में जब आप अलग-अलग कभी जाओगे, जैसे क्रोमा स्टोर जाओगे या कहीं पे भी जाओगे, तो अब आपको अलग-अलग मॉनिटर्स देखने को मिलेंगे। तो अगर आप अपने लैपटॉप को या सीपीयू को कनेक्ट करते हो किसी और मॉनिटर से, तब आपको उसका रेजोल्यूशन सेट करना पड़ता है। ठीक है, ये तो पता होगा कि रेजोल्यूशन क्या होता है सभी को, येस और नो?
सौरभ को पता है।
Yes.
हाँ, ओके, तो अगर ये चीज़ पता है देन हम आगे जंप कर सकते हैं। उसके बाद इन्होंने कुछ बेसिक चीज़ें बता रखी है। सेटिंग्स को हम पर्सनलाइज कर सकते हैं, हम वॉलपेपर चेंज कर सकते हैं, देन थीम्स, फ़ॉन्ट्स, ये सारी चीज़ें बहुत बेसिक चीज़ हैं। देन स्टार्ट मेन्यू के बारे में बता रखा है। आज के टाइम में स्टार्ट मेन्यू चेंज हो चुका है। ओके, मैं अभी linux यूज़ कर रहा हूँ, मुझे लगा कि मैं विंडोज़ कर रहा हूँ। ठीक है, तो कुछ इस टाइप की चीज़ें हमें हमें अवेलेबल हैं। Then remote docs remote desktop sessions हम इनिशिएट कर सकते हैं और हम उनको क्लोज भी कर सकते हैं। हम डेटा को सर्च कर सकते हैं, जो चीज़ें हमने रिसेंटली ऐड की हैं वो सब हमें दिख जाती हैं। तो ये बेसिक चीज़ें हैं। यहाँ पर स्टार्ट मेन्यू में आप प्रोग्राम्स को अब पिन भी कर सकते हो, अनपिन कर सकते हो। उसके बाद आप टास्क बार में भी चीज़ों को पिन भी कर सकते हो, अनपिन भी कर सकते हो। तो यहाँ पर ये बेसिक चीज़ें हैं। देन नोटिफिकेशन एरिया, आपको पता होगा कि आपको राइट साइड में नोटिफिकेशंस दिखाई देते हैं। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं। देन यहाँ पर कुछ क्वेश्चन पूछ रखे हैं कि अगर आपको सर्च बॉक्स को हाइड या डिसेबल करना है तो आप, आपको क्या चीज़ सेलेक्ट करनी होगी। आपको हिडन बॉक्स सेलेक्ट करना होगा। ये चीज़ आपको सेटिंग्स में मिलती है। देन नेक्स्ट उन्होंने पूछ रखा है विच सिलेक्शन विल हाइड और disable the task view button. तो इस पर भी जब आप राइट क्लिक करोगे, सेटिंग के अंदर भी जब आप जाओगे आपको वहाँ पर भी मिल जाएगा शो टास्क व्यू बटन। ठीक है, आप क्या कर सकते हो, आप इसको इनेबल भी कर सकते हो एंड आप इसको डिसेबल भी कर सकते हो। उसके अलावा इन्होंने क्या कहा है कि besides besides clock and network what other icon is visible in the notification area, जिसको हम एक्शन सेंटर बोलते हैं। अगर एक्शन सेंटर नहीं पता तो राइट साइड में जब आप नीचे जाओगे ना तब आपको यहाँ पर टाइम दिखाई देता है। टाइम के साथ आपको और भी वाईफाई, ब्लूटूथ, कुछ बेसिक चीज़ें दिखाई देती हैं। एंड जब आप बिल्कुल राइट साइड डाउन में जाते हो वहाँ पर आपको नोटिफिकेशंस एंड उस पूरे पैनल का नाम होता है action centre. Is it clear? Yes और नो?
Yes, sir.
ठीक है, इसके बाद हमारे पास टास्क फोर है। टास्क फोर में हम यहाँ पर बात करते हैं file system के बारे में। file system अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ कि हर एक ऑपरेटिंग सिस्टम पर एक ना एक file system एग्जिस्ट करता है। file system एक ऐसा तरीका है जिसकी मदद से आप अलग अलग फाइल्स, डायरेक्टरीज, इन चीज़ों को मैनेज कर सकते हो एक सिस्टम में। विंडोज़ के अंदर जो file system होता है उसका नाम होता है N T F S. N T F S की फुल फॉर्म होती है न्यू टेक्नोलॉजी file system. ठीक है, NTFS से पहले विंडोज़ के अंदर एफ सिक्सटीन और एफ थर्टी टू था। एफ एफ ये फैट जिसको मैं बात कर रहा हूँ, फैट की फुल फॉर्म होती है फाइल एलोकेशन टेबल। एंड इसके अलावा एच पी एफ एस भी था जिसको हम बोलते हैं हाई परफॉर्मेंस file system. अभी माइट भी आपको इनके बारे में नहीं पता हो डिटेल में, आप बस इतना ही बात समझ सकते हो कि ये ओवर द टाइम अलग अलग file system के वर्जन्स हैं। लेटेस्ट जो है वो है NTFS, जिसको हम बोलते हैं न्यू टेक्नोलॉजी file system.
Is it clear? Yes और नो? राजलक्ष्मी, मुस्कान, ओके। Then मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ। आज के टाइम में जितने भी आप, हाँ, जितने भी आप यूएसबी डिवाइसेस देखते हो या एसडी कार्ड देखते हो या ऐसी चीज़ें देखते हो जो आपके विंडोज़ में भी चल जाती हैं, मैक में भी चल जाती हैं या फिर आपके एंड्रॉयड और दूसरे डिवाइसेस में भी चल जाते हैं, तो उसके अंदर होते हैं हमारे पास फैट पार्टीशंस।
Clear, sir.
फैट क्या होता है? ये फाइल एलोकेशन टेबल। तो वो फैट पार्टीशंस का इस्तेमाल करते हैं। Then अगर हम उसके बाद बात करें तो NTFS एक जर्नलिंग file system है। जर्नलिंग file system का मीनिंग क्या है कि अगर यहाँ पर कोई दिक्कत भी आ जाती है तो ये ऑटोमेटिकली try करता है फाइल्स और फोल्डर्स को रिपेयर करने का, ठीक है। Because यहाँ पर चीज़ें लॉग्स में स्टोर होती है। अगर आपको लॉग्स का मीनिंग नहीं पता तो आप जितने भी एक्शन करते हो आप ये समझ सकते हो कि एक तरीके की डायरी मेंटेन होती है और हर एक डायरी, हर उस डायरी में हर एक सेकंड का डिटेल होती है कि इस वक्त यहाँ पर फाइल यहाँ से आ गई, ये फाइल ओपन हुई, ये फाइल डिलीट हुई, ये सारी की सारी चीज़ें कहाँ होती है? ये होती है लॉग्स के अंदर। तो NTFS को हम क्या बोलते हैं? जर्नलिंग file system, कि जितने भी एक्शंस हैं वो सभी के सभी रिकॉर्ड हो रहे हैं। अब अगर हम NTFS की बात करते हैं तो इसके इन्होंने बता रखी है कि लिमिटेशंस यहाँ पर दे रखी है कि NTFS addresses many of the limitations of the previous file system. NTFS से पुराने जो file system थे उनमें अपनी अपनी लिमिटेशंस थी। NTFS ने क्या किया है, उनको ओवरकम किया है कि अगर उसमें पुराने file system में जो कमियां थी NTFS ने उसको फिक्स किया है। पुराने फाइल सिस्टम्स में आप फोर जी बी से ऊपर की फाइल्स को सपोर्ट नहीं करते थे, पर NTFS जब से आया है हमारे सिस्टम में फोर जी बी से ऊपर की भी फाइल्स होती हैं। NTFS के अंदर हम फाइल्स और फोल्डर्स की परमिशन सेट कर सकते हैं, फाइल्स और फोल्डर्स को कॉम्प्रेस कर सकते हैं एंड हम इंक्रिप्शन भी कर सकते हैं EFS की मदद से, जिसको हम बोलते हैं encryption file system. Is it clear? Clear है ये पोर्शन आपको?
Yes, sir.
इसके बाद जनरली जब आप अपने सिस्टम में जाओगे तब आपको ना अपने सिस्टम में एक सी ड्राइव ज़रूर मिलेगी। सी ड्राइव एक ऐसी ड्राइव है जहाँ पर जब आप जाओगे तो ना आपका विंडोज़ ज़्यादातर चांसेस है कि वहीं पर स्टोर होगा। अगर आप अभी अपने फाइल एक्सप्लोरर में भी जाओगे, this PC में जाओगे, तब आपको डिवाइस, डिवाइसेज एंड ड्राइव्स के अंदर आपको दिखेगा लोकल डिस्क सी करके। देखो सी के अलावा भी हो सकते हैं डिपेंडिंग कि आप एक सीपीयू चला रहे हो या फिर आप एक थर्ड पार्टी स्टोरेज का इस्तेमाल कर रहे हो, पर बाय डिफ़ॉल्ट हम चीज़ें सी में स्टोर करते हैं। एंड जब आप राइट क्लिक करोगे वहाँ पर प्रॉपर्टीज़ में जाओगे, जैसे आप देख सकते हो कि इस एनिमेशन में प्रॉपर्टीज़ में गए तब वहाँ पर लिखा हुआ है टाइप के type local disk and file system NTFS। एक बार आप इसको ध्यान से देखना। अभी this PC में गए, then यहाँ पर गए, प्रॉपर्टीज़ में गए एंड then यहाँ पे आपको file system में NTFS दिखाई दे रहा है। Is it clear?
राजलक्ष्मी, मुस्कान एंड बाकी लोग जितने भी हैं यहाँ पर।
Yes, sir.
सी वर्ड की हिस्ट्री क्या है? देखो हिस्ट्री तो ऐसे कुछ है नहीं, बट स्टिल अगर आपको हिस्ट्री या ये चीज़ें सर्च करनी है कि सी ही क्यों यूज़ करते हैं, तो वो एक बार आप गूगल कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर इन्होंने माइक्रोसॉफ्ट का एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन भी दे रखा है, अभी हमें उसको रीड करने की ज़रूरत नहीं है। देन यहाँ पर कुछ परमिशंस दे रखी है। याद हो तो मैंने आपको linux में परमिशंस बताई थी, किसी ने पुराना सेशन अटेंड किया हो तब उनको याद होना चाहिए। मैंने बताया था linux में तीन तरीके की परमिशन होती है, read, write and execute. NTFS volume में परमिशन थोड़ी अलग तरीके से होती है, जहाँ पर read, write, read and execute, modify, full control and list file contents, कुछ इस तरीके की परमिशंस एग्जिस्ट करती हैं। Is it clear? यहाँ पर इनके मीनिंग भी दे रखे हैं कि जब आप रीड करने का देते हो तो इसका मीनिंग है कि आप किसी भी फाइल को व्यू कर सकते हो या लिस्ट कर सकते हो। जब आप राइट करने की परमिशन देते हो तो इसका मीनिंग है कि आप फाइल्स और सब फोल्डर्स में चेंजेस करने की परमिशन देते हो। जब आप रीड एंड एग्जीक्यूट का देते हो तो इसका मीनिंग क्या है कि आप उन फाइल्स को एज अ प्रोग्राम रन कर सकते हो। लिस्ट फोल्डर कंटेंट्स का मीनिंग है कि आप फोल्डर के अंदर की फाइल्स को चेकआउट कर सकते हो। मॉडिफाई का मीनिंग है कि अगर कोई फोल्डर डिलीट हुआ है आप उसमें इस टाइप की परमिशन दे सकते हो, या फिर फाइल्स और फोल्डर्स में चेंजेस कर सकते हो। फुल कंट्रोल का मीनिंग है कि जहाँ पर आपको हर चीज़ की परमिशन मिल गई, रीड करने की, राइट करने की, चेंज करने की, फाइल्स और फोल्डर्स को सबको डिलीट करने की भी। Is it clear? Yes और नो? गाइस बहुत बेसिक सा रूम है।
Yes.
ओके, देन उसके बाद क्या कहता है कि हम परमिशन किस तरीके से देख सकते हैं। परमिशन देखना बहुत सिंपल है। आप किसी भी फोल्डर या फाइल पर जाओगे, आप राइट क्लिक करना। राइट क्लिक करने के बाद आपको प्रॉपर्टीज़ पर जाना है। प्रॉपर्टीज़ पे जाने के बाद आपको सिक्योरिटी पर जाना। सिक्योरिटी में जाने के बाद आपको ना वहाँ पर ऑप्शन दिख जाएंगे ग्रुप और यूज़र नेम करके। वहाँ पर आपको यूज़र भी दिख सकता है या फिर अपना नाम दिख जाएगा यूज़र की जगह। देन आपको एडमिनिस्ट्रेटर या फिर ग्रुप, कुछ इस टाइप की चीज़ें दिख जाएंगी। जब आप उन पर क्लिक करोगे तब आपको वहाँ पर लिखा हुआ दिखाई देगा परमिशन फॉर यूज़र्स। देन यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है ना, full control, modify, read and execute, list folder contents, read, write, allow and deny. इस टाइप से आपको कुछ चीज़ें यहाँ पर दिखाई देंगी। Is it clear?
Yes.
ठीक है, आप लोग इन चीज़ों को try आउट भी कर सकते हो। आपको कोई भी डाउट्स हो आप अगले सेशन में पूछ लेना या आप इसी सेशन में पूछ लेना आगे। ठीक है, तो यहाँ पर इन्होंने डॉक्यूमेंटेशन दे रखे हैं। Then यहाँ पे NTFS का इन्होंने एक और फीचर बता रखा है जिसको हम बोलते हैं ADS। ADS की फुल फॉर्म होती है ऑल्टरनेट डेटा स्ट्रीम्स। अब ये ना अलग से ही एक फाइल एट्रीब्यूट है जो कि स्पेसिफिकली विंडोज़ के NTFS के लिए ही बनाया गया। अब यहाँ पर हमें इतना डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, ADS के बारे में, पर ये चीज़ें आपको ओवर द टाइम समझ आ जाएंगी। अब यहाँ पर क्या कहता है, हमें सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से इस बात को समझनी है। From a security perspective malware writers have used ADS to hide data. Malware writers क्या करते हैं, वो ADS का इस्तेमाल करते हैं डेटा को हाइड करने के लिए। अब ADS के सारे इस्तेमाल बुरे नहीं होते, मैलिशियस नहीं होते। फॉर एग्जांपल यहाँ पे क्या कहता है कि जब हम किसी फाइल को भी इंटरनेट से डाउनलोड करते हैं तो हमारे पास कुछ आइडेंटिफायर्स होते हैं जो कि ADS में लिखते हैं, जिससे कि पता चलता है कि ये स्पेसिफिक फाइल इंटरनेट से डाउनलोड की गई है। इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं ADS के बारे में, ऑल्टरनेटिव डेटा स्ट्रीम्स के बारे में। Every file has at least one data stream, जिसको हम डॉलर डेटा भी कहते हैं, and ADS allows files to contain more than one stream of data. Natively, Windows Explorer can't display the ADS to the user. There are third-party executable that can be used to view the data, but PowerShell gives you the ability to view the ADS. तो वही मैं कह रहा हूँ, अभी आपको ADS में इतना डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है, वो आपको आगे समझ आ जाएगा। इन्होंने NTFS का मीनिंग पूछ रखा है, basically full form, full form होती है new technology file system, and इसी के साथ ही हमारा टास्क फोर एंड होता है। Is it clear? Yes और नो? अगर आपको डाउट्स हो तो आप पूछ लेना, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, then अगर आपको इतना पोर्शन क्लियर है then हम टास्क फाइव देखते हैं। टास्क फाइव बहुत बेसिक सी चीज़ है। अगर आप कभी विंडोज़ के सी ड्राइव में गए हो, सी ड्राइव के अंदर आपको एक चीज़ मिलती है विंडोज़ का फोल्डर, ठीक है। यही फोल्डर बेसिकली आपका विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम को कंटेन करके रखता है, इसी के अंदर चीज़ें एग्जिस्ट करती है। अब यहाँ पर क्या कहता है कि जनरली चीज़ें ज़रूरी नहीं है कि सी ड्राइव में ही हो, बट बाय डिफ़ॉल्ट अगर आप देखोगे ना, किसी भी लैपटॉप को उठाओगे तो वो सी ड्राइव के अंदर ये चीज़ें डल के आती हैं, ठीक है। अब इसी के अंदर आपके पास एनवायरमेंटल वेरिएबल्स होते हैं। एनवायरमेंटल वेरिएबल्स अभी तक हमने डिस्कस नहीं करे हैं, ठीक है। अ, वैसे आप मुझे एक बात बताओ, आपको पता है कि एनवायरमेंटल वेरिएबल्स क्या होते हैं? येस और नो करके बता दो, नहीं पता तो मैं बता दूंगा, पता है तो ठीक है।
चलो मैं जो डेफिनेशन माइक्रोसॉफ्ट ने दे रखी है हम एक बार वो रीड कर लेते हैं। <clears throat> As per Microsoft win environment variables store information about the operating system environment. It includes the information details such as the operating system path, number of processors used by operating system, and location of temporary folders. तो यहाँ पर इन्होंने बता रखा है कि एनवायरनमेंट वेरिएबल में ऑपरेटिंग सिस्टम एनवायरनमेंट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन स्टोर होती है। वो इन्फॉर्मेशन किस प्रकार की हो सकती है? It's like आपका ऑपरेटिंग सिस्टम का रास्ता हो सकता है, उसका पाथ हो सकता है, कौन से प्रोसेसर्स इस्तेमाल हुए हैं उस ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ, जो भी उसके अंदर टेम्परेरी फाइल्स या फोल्डर्स एग्जिस्ट करते हैं वो कहाँ पर स्टोर होते हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें कहाँ पर एग्जिस्ट करती हैं? ये एग्जिस्ट करती हैं एनवायरनमेंट वेरिएबल्स में। Is it clear? देखो मैं एक चीज़ बताता हूँ कि माइट भी आप लोगों के दिमाग से ना सारी बातें सिर के ऊपर से निकल रही हो, पर ना कुछ पोर्शन ऐसा होगा जो कि आप ग्रास्प कर जाओ एंड वही पोर्शन आपको बाद में काम आएगा। अभी जो चीज़ हम कर रहे हैं ये चीज़ आपको खुद भी पढ़ के देखनी होगी, आपको चीज़ें समझनी होंगी। cybersecurity करते वक्त ना बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि हमें बाय डिफ़ॉल्ट समझ नहीं आती because हमें उसका कॉन्टेक्स्ट नहीं पता होता। पर कई बार क्या होता है कि हमें जितना पोर्शन समझ आ रहा है वो चीज़ करके आगे बढ़ना होता है एंड ओवर द टाइम हम उस पोर्शन को रिवाइज करते हैं कि अच्छा इसमें ये था, इसमें ये था, इसमें ये था, बिकॉज तब तक क्या होता है कि हमें और भी चीज़ें समझ आ जाती हैं एंड हम डॉट्स को कनेक्ट कर रहे होते हैं आपस में। Is it clear guys? क्या यहाँ तक आपको चीज़ें क्लियर है? येस और नो करके आप बता सकते हो, मैं यहाँ पर चैट्स।
Yes.
ओके, अगर आपको इतना पोर्शन क्लियर है आप देख भी सकते हो। यहाँ पर अगर आप जाओगे दिस पीसी, दिस पीसी में आप जाओगे सी ड्राइव में, सी ड्राइव में आपको विंडोज़ नाम का फोल्डर मिलेगा, तब आपको कुछ इस टाइप की फाइल्स दिखाई देंगी, ठीक है। एंड इसी के अंदर जब आप जाओगे तब आपको यहाँ पर विंडोज़ के अंदर ही एक फोल्डर दिखाई देगा जिसका नाम होगा सिस्टम थर्टी टू, ठीक है। तो सिस्टम थर्टी टू के अंदर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फाइल्स होती हैं। The system thirty two folder holds the important files that are critical for the operating system. You should proceed with extreme caution when interacting with this folder. Accidentally deleting any files or folders within system 32 can render the Windows operating system inoperational. Then यहाँ पर इन्होंने कुछ एक्शंस के बारे में बता रखा है कि अगर हम डिलीट कर देंगे तब क्या-क्या एक्शंस होंगे या क्या-क्या चीज़ें होंगी। देखो मैं बता देता हूँ कि ना विंडोज़ के अंदर सिस्टम थर्टी टू के अंदर ही सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। मेजर बहुत ज़्यादा क्रिटिकल फाइल्स एग्जिस्ट करती हैं सिस्टम थर्टी टू नाम के फोल्डर में। अगर आपने एक फाइल भी इसकी इधर की उधर कर दी ना तब आपका सिस्टम क्रैश होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। Is it clear?
आप try भी कर सकते हो। आप एक बार मैं आपको टास्क देता हूँ, अगर आप लोग विंडोज़ यूज़ करते हो तो क्या आप एक बार अपने सिस्टम में जाकर चेक करोगे कि क्या ये फोल्डर एग्जिस्ट कर रहा है या नहीं कर रहा? ओके, तो आप लोग try आउट करो, मैं यहीं पर ही हूँ अभी। ओके, जिसका भी हो जाए, जिसका भी सिस्टम थर्टी टू नाम का फोल्डर मिल जाए, आप डन कर देना। राजलक्ष्मी, कोई डाउट है आपको? ओके, जुबैन को मिल गया है। ओके, बाकी लोगों को? राजलक्ष्मी को मिल गया है। ठीक है, तो इस टाइप से आपके सिस्टम में सी ड्राइव एग्जिस्ट करती है एंड सी ड्राइव के अंदर विंडोज़ एंड विंडोज़ के अंदर सिस्टम थर्टी टू नाम की चीज़ आपको मिलती है। तो यहाँ पर इन्होंने पूछ रखा है कि विंडोज़ फोल्डर के अंदर सिस्टम वेरिएबल कौन सा होता है, तो मैं आपको बता देता हूँ। विंडोज़ के अंदर जो सिस्टम वेरिएबल होता है वो होता है हमारा percentage win D I R percentage. मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, परसेंटेज विंडोज़ का विन डायरेक्टरी जिसको आप फोल्डर भी बोलते हो D I R and percentage, win D I R percentage starting में एंड एंडिंग में, यही सिस्टम इसका वेरिएबल होता है एंड ये मैंने ऑलरेडी फिल कर रखा है। टास्क फाइव तक आपको चीज़ें क्लियर होनी चाहिए, अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हो। ठीक है, टास्क फाइव आपको क्लियर है, येस और नो?
Yes, sir.
ठीक है, तो आज हमने टास्क फाइव तक किया है। एक बार पहले मैं चेक कर लेता हूँ टास्क सिक्स। ओके ठीक है, मैं हम इसके बारे में बात कर लेते हैं। टास्क सिक्स में मैं आपको बता देता हूँ कि ना विंडोज़ अगर आप जनरल बात करते हो तो विंडोज़ सिस्टम के अंदर हम और भी यूज़र्स ऐड कर सकते हैं। आपने एक चीज़ नोटिस करी है, जब आप किसी भी कंपनी में जाते हो तो क्या कंपनी में एक कंप्यूटर को सिर्फ एक ही इंसान चलाता है? एक कंप्यूटर को मल्टीपल लोग भी चला सकते हैं। तो इसका मीनिंग क्या है कि मैं एक ही लैपटॉप में या एक ही कंप्यूटर में मैं एक से ज़्यादा यूज़र्स क्रिएट कर सकता हूँ। या कहीं पर आपने एक टर्म भी सुनी होगी, मल्टीपल यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम, पता है आपको इस बारे में?
यस और ठीक है।
Yes.
तो यहाँ पर क्या कहता है कि Windows भी मल्टी यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम है। इसके अंदर जनरली दो टाइप के यूज़र्स हम क्रिएट कर सकते हैं या फिर दो टाइप के अकाउंट्स हम बना सकते हैं। एक होता है एडमिनिस्ट्रेटर और एक होता है स्टैंडर्ड। ठीक है। एडमिनिस्ट्रेटर के पास सारे कंट्रोल होते हैं एंड स्टैंडर्ड के पास वो कंट्रोल्स होते हैं जो कि एडमिनिस्ट्रेटर सेट करके देता है। ठीक है। एंड हमारे अकाउंट टाइप से ही पता चलता है कि हम Windows के सिस्टम पर क्या क्या एक्शन कर सकते हैं। एक एडमिनिस्ट्रेटर पूरे पूरे सिस्टम में कुछ भी चेंज कर सकता है, और भी यूज़र्स को ऐड कर सकता है, एग्जिस्टिंग यूज़र्स को डिलीट कर सकता है, ग्रुप्स को मॉडिफाई कर सकता है, सेटिंग्स को चेंज कर सकता है। पर एक स्टैंडर्ड यूज़र स्पेसिफिक फाइल्स और फोल्डर्स या जो भी परमिशन उसको जितनी भी दी गई है वो सिर्फ उतना ही काम कर सकता है। अगर एडमिनिस्ट्रेटर ने उसको प्रोग्राम इंस्टॉलेशन की परमिशन नहीं दे रखी तब वो प्रोग्राम्स को इंस्टॉल नहीं कर सकता। ठीक है। एंड अगर आप अपने सिस्टम में as a administrator logged in हो तब आप अपने सिस्टम में और भी यूज़र्स को ऐड कर सकते हो। आपको जस्ट स्टार्ट मेन्यू में जाना है, सर्च में जाना है एंड आपको टाइप करना है अदर यूज़र, या फिर आप सिस्टम सेटिंग्स में भी जा सकते हो एंड सिस्टम सेटिंग्स में आपको अदर यूज़र का ऑप्शन मिल जाएगा। वहाँ से आप और भी यूज़र्स को ऐड कर सकते हो। आपको कुछ इस टाइप का पॉपअप मिलेगा या डायलॉग बॉक्स मिलेगा जहाँ पर दिखाएगा add someone else to use this PC, then आप उसको ऐड कर सकते हो। आपको देन अकाउंट टाइप चूज़ करना है कि ये स्टैंडर्ड यूज़र बनाना है या एडमिनिस्ट्रेटर, देन आप उसका पाथ चूज़ कर सकते हो और वहाँ पर प्रोफाइल क्रिएट हो जाएगी जिस तरीके से भी आप उसमें सेटिंग्स करते हो। उस, उस दूसरे यूज़र में भी आपको कुछ इसी टाइप की चीज़ें दिखेंगी, desktop, documents, download, music and pictures, but शुरुआत में वो एम्प्टी होगा, कुछ ऐसे ही जैसे एक नया कंप्यूटर उसको मिला हो। Is it clear? Yes और नो? क्या इतना पोर्शन आपको क्लियर है? राजलक्ष्मी, मुस्कान, जुबैन या जितने भी लोग हैं यहाँ पर। ऑल राइट, तो अगर आपको इतना पोर्शन क्लियर है देन इन्होंने एक और भी हमें तरीका दिया है कि अगर हम इस टाइप की इंफॉर्मेशन को चेक करना चाहते हैं तो हमारे पास local user and group management नाम की भी चीज़ होती है। इसका एक शॉर्टकट भी है। शॉर्टकट कैसे है, आप Windows आर दबा के आप रन भी कर सकते हो या फिर आप डायरेक्टली सर्च करके रन सर्च करोगे तो उसके अंदर आप लिख सकते हो L U S R M G R dot M S C, तब आपके पास ना कुछ इस टाइप का चीज़ ओपन होगी। यहाँ पर जब आप रन में गए तब आप लिख सकते हो L U S R M G R, तब आपको क्या है, तब आपको ना कुछ इस टाइप की इंफॉर्मेशन दिखाई देगी जहाँ पर और भी यूज़र्स एंड उनसे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको दिखेगी। ठीक है, तो ये आपकी चॉइस है, अगर आप, अ, उस चीज़ को चेक करना चाहते हो तब आप कर सकते हो, अदरवाइज़ आपको ज़रूरत नहीं है। मैं तो आपको सजेस्ट करूँगा कि आप इस टाइप की ना चीज़ें try आउट करके देखो, आप अपने सिस्टम में और भी यूज़र्स बना के देख सकते हो।
ठीक है, बस अपने यूज़र के साथ छेड़छाड़ मत करना, अपने अकाउंट पे मत छेड़ना। एक सेकेंडरी यूज़र बना लो, उसके बाद आप और यूज़र्स ऐड करके देखो, आप यूज़र्स को डिलीट करके भी देख सकते हो, आप उनमें साइन इन करके भी देख सकते हो। Is it clear? Multi user समझ आया गाइस? यस और नो? राजलक्ष्मी, मुस्कान, जुबैन, सौरभ, या अगर कोई और भी एग्जिस्ट करता है यहाँ पर तो।
Yes sir.
Okay, तो यहाँ पर कुछ कुछ, हाँ जी,
Sir सर हम कमांड प्रॉम्प्ट से हम दूसरे कमांड रन करके ऐड कर सकते हैं यूजर को?
इसमें I think वो पावर शेल में होना चाहिए, पर मैंने कभी किया नहीं है विंडोज़ में उसके थ्रू। डायरेक्टली हम जी यू आई से कर सकते हैं। ज़्यादातर मेरा काम या तो मैं विंडोज़ पे करता हूँ तो मैं वहाँ पर जी यू आई का इस्तेमाल करता हूँ, एंड linux में मैं कमांड लाइन का इस्तेमाल करता हूँ। उसमें ज़रूर कोई ना कोई ऑप्शन होगा, ऐसी बात नहीं है, ऐड यूज़र करके कुछ ना कुछ हो सकता है, ठीक है। वो आप जस्ट गूगल पे सर्च करोगे आपको मिल जाएगा ऐड यूज़र करके कमांड्स। क्लियर है आप?
ओके।
हाँ जी। तो यहाँ पर इन्होंने कुछ क्वेश्चंस पूछ रखे हैं, वो चीज़ हम कल चेकआउट करेंगे। आज हमने ये रूम 50% कर लिया है, कल हम इसका टास्क 6 के क्वेश्चन 10, 7, 8, 9, 10 को हम चेकआउट करेंगे। तो रिकॉर्डिंग मैं यहीं पर स्टॉप कर रहा हूँ, इसके बाद हम कुछ चीज़ें डिस्कस करेंगे। आज हमने Windows Fundamentals का रूम 1 सीखा है हाफ, कल हम इसको कंप्लीट कर देंगे। So thank you so much, have a great day.